नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल में। एनालिसिस करेंगे दोस्तों, डिस्कस करेंगे मार्केट को कल के लिए। कल डेट है एट्थ ऑफ अगस्त, थर्सडे है, nifty की एक्स, वीकली एक्सपायरी है और हमारा आज का prediction बिल्कुल गलत गया। आ, मार्केट जो है उल्टी दिशा में चला। मेरा prediction था कि हमें ठीक ठाक गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिलनी चाहिए। क्या कारण था उसका, क्या लॉजिक था, वो पूरा मैंने कल आपके साथ शेयर किया था। और 10 में से 7 से 8 बार आपको इसमें गैप डाउन ओपनिंग ही देखने को मिलेगी, जो सेटअप था कल के दिन, ठीक है, 10 में से 7 से 8 बार। देखिए आप अगर banknifty को देखें, ये banknifty है, है ना, banknifty, तो ये इसकी आज की कैंडल है। कल क्या है देखो, ये एक गिरावट बनी इस, और अच्छी खासी गिरावट थी ये अपनी मंडे वाले दिन, है ना। एक लो बनाता है banknifty, उस लो को नेक्स्ट डे वायलेट करता है, ठीक है, तोड़ता है उसको, और प्रीवियस डे के यानी मंडे के लो के नीचे क्लोज करता है, वो भी कब, लास्ट के प्राइस सेक्शन में, जो दो चालीस तीन बजे के बाद जो प्राइस सेक्शन बनता है। तो ये पूरा इस प्रकार का सेटअप है। ऐसा ही अगर तेजी की तरफ हो, इस प्रकार से कुछ देखिए ये कंसोलिडेशन था, ठीक है, इसको तोड़ के मार्केट नीचे आता है। नेक्स्ट डे फिर एक और नया लो, एक नया वो बनाता है, ठीक है, नई एक लोअर क्लोजिंग देता है। तो ये क्या है, ये ये सेटअप है कि भाई कल भी मार्केट पहली बात तो गैप डाउन ओपन होना चाहिए और एक नया लो दिखना चाहिए अच्छा खासा, ठीक है। ये इसी प्रकार से जैसे कोई कंसोलिडेशन से ऐसे ऐसे निकल के कोई चीज़ ऊपर गई हो बढ़िया से, अगले दिन भी ऊपर उसमें अच्छा खासा सेटअप बना हो, तो यहाँ पे गैप अप ओपनिंग की पूरी पूरी उम्मीद हो जाती है, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ सेटअप जो था वो गैप डाउन का पूरा का पूरा बना हुआ था। इसमें भी banknifty में भी पहली क्लोजिंग थी जो 50,000 के नीचे थी, एंड सेम इसी कुछ प्रकार का nifty में भी सेटअप था, 24,000 के नीचे क्लोज किया था उसने, एंड मंडे की क्लोजिंग के नीचे क्लोज किया था, ठीक है। पर मार्केट खुलता है ऊपर और 100 पॉइंट के दायरे में लगभग पूरा मार्केट का कामकाज हो जाता है, चौबीस हज़ार दो सौ से लेके चौबीस हज़ार तीन सौ। बट लास्ट में जाते जाते मार्केट जो है बढ़िया एक मूव दे के ऊपर की तरफ क्लोज करता है, ठीक है। इस प्रकार का कुछ हमें देखने को मिला है। नाउ अब क्या, जिस प्रकार की क्लोजिंग दी है भाई, उससे तो लगता है कल एक बार को ऊपर खुलना चाहिए, है ना, ऊपर खुलना चाहिए। और यहाँ देखिए ये ब्रेकडाउन है, ये मार्केट ने कल जो एक चीज़ दिखाई थी वो एक क्लियर कट ब्रेकडाउन दिया था। इस वाले रीजन में आप देखेंगे तो हमें कभी भी 24,300 के बिलो क्लोजिंग नहीं देखने को मिली है। ये आप लोगों ने देखा है, यहाँ पे बीच बीच में हमने लोज जरूर देखे हैं, 24 140, इधर 20, इधर 170 सॉरी, इधर 24 140, बट क्लोज जो है वो ऊपर ही जाके करता था चौबीस तीन सौ। तो एक क्लोजिंग हमको मंडे को मिली, ठीक है, ये था साइन ब्रेकडाउन का। और उसी के नीचे एक और हमें क्लोजिंग, लो नहीं टूटा, एक ये कमी रह गई थी कि ये लो नहीं टूटा 24,893 का, बट इस क्लोजिंग के नीचे क्लोजिंग मिली थी, ठीक है, 24,000 के नीचे की तरफ। ये कंफर्मेशन था कि ब्रेकडाउन है। और इस सेटअप पे भाई एक गैप डाउन ओपनिंग हमें आज मिलनी चाहिए थी, वो नहीं मिली। तो ये prediction जो है गलत साबित हुआ और मार्केट में तेजी हुई, मार्केट ऊपर की तरफ। मार्केट हालांकि मेरे को अभी भी सेल ऑन राइज का ही लगता है, है ना, अभी भी मैं सेल ऑन राइज के ही जो मेरा व्यू है वो सेल ऑन राइज का ही है। ये चेंज कब होगा वो आप लोग जानते हैं, मैं खूब अच्छे से शेयर कर चुका हूँ। जब ये चौबीस पाँच सौ तीस के ऊपर क्लोज कर देगा विद ग्रीन कैंडल, ठीक है, तो यहां से फिर हम बाई करेंगे, ठीक है, इस लेवल के ऊपर से हम बाई करेंगे। अभी कल मार्केट क्या कर सकता है, देखिए मार्केट कल शायद ऊपर खुले, जिस प्रकार से क्लोजिंग करके गया है और तेजी करके गया है, ठीक है। क्यों हिल जाता है बार बार यार, बड़ा कष्ट है भाई इसमें, छोटा ही रख लेता हूँ, बड़ा करके क्या मिल रहा है, कुछ नहीं, इतना कर लेते हैं, है ना। हाँ, क्या बात कर रहे थे हम, चलिए आगे जो भी चर्चा है, जिस प्रकार से भी है ट्रेड प्लान जो भी रहेगा, एक बार Disclaimer को देख लेते हैं। एक्सट्रीमली सॉरी, जरा बीच में शुरू में ही बोल देना चाहिए इसको। दोस्तों मेरी पर्सनल राय है, मेरा पर्सनल मत है मार्केट को लेके कि मुझे कल ऐसा लगता है, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। बाय सेल रिकमेंडेशन इस वीडियो के द्वारा किसी भी इंडिविजुअल को नहीं दी जा रही है, ठीक है। तो कल एक बार मार्केट ऊपर की तरफ खुल सकता है, मार्केट कल जा सकता है आपका चौबीस चार सौ पचास तक भी जा सकता है, जिस प्रकार से बना। हालांकि कैंडल जो है बहुत छोटा, बहुत छोटी कैंडल है, कैंडल जो है बहुत छोटी है हालांकि, ठीक है। अब इसके ऊपर कितना जाएगा, कैसे जाएगा, वो बाद में पता लगेगा, ठीक है। कल जिस प्रकार की हमें ओपनिंग देखने को मिलेगी, ये उस चीज़ पे सब कुछ निर्भर करता है, ठीक है। कल ओपनिंग पे ना सब कुछ, अगर ओपनिंग ही बिल्कुल ऊपर खुल जाती है, मार्केट जो है ऊपर की तरफ, तो मैं आपको यही बोलूँगा एक सेल का अटेम्प्ट ही लेना है हमें चौबीस चार सौ पचास से लेके चौबीस चार सौ सत्तर के बीच में, या चार सौ तीस पैंतीस जो यहाँ पे लिखना चाहे लिख लीजिए। इस रेंज में एक बार हमको सेल जरूर लेना है दोस्तों, ठीक है। सेल की अपॉर्चुनिटी जरूर देखनी है विद एस एल ऑफ 24,530। अगर ये नंबर क्रॉस हो जाता है, इसके ऊपर ट्रेडिंग चालू हो जाती है, तो भाई बाई में घुस जाएंगे। फिर टारगेट है चौबीस आठ सौ, ठीक है। तो कल ये सेटअप है। तो कल हमको किसी भी प्रकार से मार्केट में अगर सिनेरियो जिस प्रकार की कैंडल बनी है ऊपर की तरफ दिखता है तो हम ये फॉलो करने वाले हैं। We will be looking for short only between four twenty thirty, जो भी आपको ठीक लगे, ट्वेंटी फोर फोर थर्टी यहाँ से लेके चौबीस चार सौ सत्तर विद चौबीस पाँच सौ तीस का ऐसा। ये है scenario number one. In any case world market में कुछ ऐसा होता है, मार्केट कुछ नहीं कर पाता, मार्केट गैप डाउन खुल जाता है। भाई देखिए कुछ भी हो सकता है। आज क्यों तेजी, वो बैंक ऑफ क्या कहते हैं जापान, जिसकी वजह से ये सब येन कैरी ये सब शुरू हुआ था, उसने क्या बोला कि भाई हम ऐसे अभी आगे से ध्यान रखेंगे, <laughs> ये हमसे गलती हो गई, ठीक है, जबकि फंडामेंटली ठीक है ये स्टेप, भाई आप रेट कब तक जीरो पे रखे रहोगे, ठीक है। तो बढ़ाया तो उस प्रकार से मार्केट क्रैश हुआ, पच्चीस तीस परसेंट के बीच में गिर गया आपका निक्केई। तो उसने बोला कि हम आगे से नहीं करेंगे, तो वो न्यूज़ जो है अच्छी खासी फ्लोट हुई, चार पाँच परसेंट पूरा मार्केट तेज हो गया, सब चीज़ें तेज हो गई। तो उस वजह से, या कह लीजिए छोड़िए उस वजह से क्या nifty भी आपको ऊपर की तरफ मिला, हालांकि रेंज बाउंड मार्केट था पूरा, पर in any case gap down अगर होता है और nifty अगर चौबीस एक सौ पचहत्तर इस लेवल के नीचे ट्रेड करता है, है ना, ठीक है, इस लेवल के नीचे अगर सरक जाता है तो फिर इंट्राडे में चौबीस दो सौ पच्चीस, ठीक है, इस नंबर चौबीस दो सौ छब्बीस लिखिए दोस्तों, कई बार ना बदमाशी होती है, ये नंबर नहीं ट्रिगर होना, होना चाहिए, ठीक है, आप सेल कर सकते हैं nifty को, फिर मार्केट नीचे आएगा, ठीक है, चौबीस हज़ार तेईस हज़ार नौ सौ सत्तर इसके आसपास आपको दिख सकता है। ये सिनेरियो नंबर टू है, ठीक है, जब क्योंकि टेक्निकल सेटअप के हिसाब से एक बार मार्केट कल को ऊपर जाना चाहिए, वहां से सेलिंग आनी चाहिए। पर अगर गैप डाउन हो जाता है, जैसे आज गैप अप हो गया, टेक्निकल सेटअप के हिसाब से मुझे नीचे लग रहा था, गैप डाउन ओपनिंग दिख रही थी, पर उसी हिसाब से अगर नीचे दिखता है तो सिनेरियो नंबर टू भाई चौबीस एक सौ पचहत्तर, ये नंबर के नीचे मार्केट सेल है, टारगेट ये लाइन जो है टच होनी चाहिए, ये वाली लाइन पोजिशनल बेसिस पे, जो कि तेईस आठ सौ से लेके तेईस सात सौ पचास के आसपास आती है, ठीक है। और जो व्यू है मार्केट को लेके, ट्रेड प्लान तो ये है, ट्रेड प्लान देखिए व्यू में और ट्रेड प्लान में क्या फर्क है। ट्रेड प्लान डिपेंड तो आपके व्यू पे करता है ट्रेड प्लान में, बट एक रिस्क जो है ये जो है डिफाइन करना होता है कि मेरा रिस्क कितना है, ठीक है। तो अगर हम चौबीस चार सौ पचास के आसपास से शॉर्ट कर रहे हैं तो वहां से रिस्क फाइव थर्टी है, और हम twenty four two one seventy five के आसपास से शॉर्ट कर रहे हैं तो वहां पे risk twenty four two two five है। बड़ा लॉस नहीं लेना है। और व्यू के कुछ लोग, कुछ लोग के नहीं, मैक्सिमम लोग क्या है व्यू को ही ट्रेड करते हैं। भाई व्यू को ट्रेड करना है तो फिर शॉर्ट लेके बैठ जाओ, मार्केट जहां जा रहा है जाने दो।
आप अगर रिस्क नहीं डिफाइन करोगे, ठीक है, तो हाथ में तंबूरा ही लगेगा, ठीक है। चलिए, ये है दोस्तों आपका nifty कल के लिए, है ना। अब आ जाते हैं हम banknifty पे। banknifty मुझे आज के दिन फॉल देता हुआ दिख रहा था, ठीक है, बट संभला, अच्छा खासा संभला। हालांकि कैंडल इसकी भी रेड है, दोनों में हैमर बना है दोस्तों, banknifty में भी हैमर बना है। कल शायद कोई कहते हैं पॉलिसी है, मुझे तो जानकारी उसकी है नहीं। देखिए पॉलिसी भी इनको थर्सडे को ही लेके आनी होती है, ठीक है। I am not aware about all this things कि कल कुछ है नहीं है पॉलिसी वगैरह, पर जिस प्रकार से banknifty है ये रेंज में है जो ये पूरा, ठीक है, थोड़ा सा इसके पास है, तो ये आपको हो सकता है भाई ये गैप भरता हुआ दिखे इक्यावन हज़ार दो सौ, दो सौ के आसपास। यहाँ पे अगर ये मिल जाता है, ठीक है। देखिए पहली बात तो ये जो है पचास हज़ार पाँच सौ के ऊपर जंप मारेगा, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ पॉइंट की, फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड के ऊपर, ठीक है। यहाँ से ये जरूर जंप मारेगा इसके ऊपर, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ पॉइंट की जरूर जंप मारेगा, बट इसको शॉर्ट करना है इस जगह पे अगर आपको मिलता है। मैं लाइन डालता हूँ, और क्योंकि वो कुछ बोल देगा आरबीआई वाला उस्ताद तो ये भाग जाएगा, ठीक है। हालांकि जनरली मार्केट गिरता ही है जब भी आरबीआई कुछ बोलती है ज़्यादातर, और कल कुछ भी हो सकता है क्योंकि मार्केट ऑलरेडी गिर चुका है, ठीक है। ये जो रेंज है 51,100 से लेके 51,300, 51,100 से लेके 51,300, ठीक है। और अगर कोई बाय करना चाहता है तो उसको करना है 50,500 के ऊपर बाय, वो इस लाइन को टच करने तक के लिए बाय कर सकता है। बट इसमें भी प्रॉफिट बुक करते रहिएगा, कुछ पचास हज़ार आठ सौ पे कुछ बुक कर लिया, पचास हज़ार नौ सौ पे कोई, कोई मतलब लिखा हुआ नहीं है कि ये लाइन को छूने ही जाएगा 51,000। हाँ ये है कि ये यहाँ से रेजिस्टेंस है, एक शॉट जरूर बनता है, ठीक है। इस लाइन को अगर ये छूने यहाँ से नीचे की तरफ, ये इसी प्रकार का ट्रेड होगा जैसा ये यहाँ पे था, ठीक है। नीचे दिया ब्रेकडाउन, इस रेजिस्टेंस एरिया में आया, धड़ाम नीचे, ठीक है, दिख रहा है आपको ये। इसी प्रकार से ये दोनों नीचे आया, ये इस प्रकार से जाता है, ये धड़ाम नीचे ही आना चाहिए इसको, तो ये वाली वेव आप ट्रेड कर सकते हैं, बट इसमें जो है क्या कहते हैं श्योरिटी और रिस्क जो डिफाइन है वो 50,500 के ऊपर ही डिफाइन है। इस लेवल के ऊपर ही बाई किया जाएगा। ये जहाँ पर अभी है 50,200 के पास, आपको 200-300 पॉइंट छोड़ने पड़ेंगे। ये आपने देखा है गैप अप होता है पर नीचे सरक के आ जाता है, गैप अप होता है पर नीचे सरक के आ जाता है। तो कल भी ऊपर निकलता है, तो गैप अप होकर सस्टेन करने के लिए इसको 50,500 का लेवल तोड़ना है, तब आप ये इस लाइन को छूने के लिए जा सकते हैं। ठीक है, तो ये तेजी आप कर सकते हैं, 200, 300, 400 पॉइंट जितने भी हाथ लगे ये तेजी में ले लीजिएगा। बट अदरवाइज जो ये जो जोन मैंने मार्क किया हुआ है यहाँ से सेल ही करना है इसको, ठीक है, यहाँ से इसको सेल ही करना है। और मुझे ऐसा लगता है कि हम banknifty में 48,300 से लेके 48,500 का एरिया जरूर देखेंगे, जरूर से जरूर, बहुत चांसेस। और banknifty ही शायद nifty को भी ऊपर से नीचे लपेटे में लेके आए, ठीक है, banknifty ही, बहुत चांसेस हैं इसके। चलिए दोस्तों, ये है एनालिसिस, बाकी देखते हैं कल मार्केट में क्या होता है। थोड़ा सा जो टेक्निकल सेटअप बना है उसके हिसाब से मार्केट में कल तेजी हो सकती है। तो रेजिस्टेंस एरिया जो मैंने मार्क किए हैं, जहाँ पे twenty four thousand four seventy के आस फोर फोर थर्टी फोर्टी सेवेंटी, ठीक है, एंड banknifty में 51,100, यहाँ से सेल का अटेम्प्ट लेना चाहिए मेरे हिसाब से तो। और तेजी आ, मुझे थोड़ी जम नहीं रही है, ठीक है, जब तक Nifty fifty sorry twenty four thousand five thirty इसके ऊपर निकल जाए तो मैं ज़रूर चौबीस पाँच सौ का नीचे क्लोजिंग बेसिस ऐसे लगा के बाय करना चाहूँगा। हो सकता है मार्केट फिर पच्चीस हज़ार दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ भी जाए, ठीक है। उसको पहले ट्वेंटी फोर फाइव थर्टी को ब्रेक करके ऊपर निकालना है उसको, तब ये पॉसिबल है। चलिए दोस्तों, thank you very much. Video पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं एटलीस्ट बोलता हूँ आके हाँ मेरा एनालिसिस गलत गया, हाँ मेरी प्रिडिक्शन गलत गई, ठीक है। <laughs> कई लोग ये भी नहीं बोलेंगे। चलिए, थैंक यू वेरी मच.